मैं भारत को भारती अताकि मानुर्टा के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ, उस काम में लगा हूँ देखिये इन्होंने एक बहुत अच्छा सवाल पूछा है दूद को बागवट्टी जी ने बोला है शाम को ही पीना है अब इनका प्रश्णी है कि हम सुबह चाहे पीते हैं, काफी पीते हैं, तो दूद उसमें होता ही है तो क्या करें, बागवट्टी जी के किसी भी शब्द कोश में चाहे भी नहीं है, काफी भी नहीं है क्योंकि बागवट्टी जी साड़े तीन हजार साल पहले हुए, ये चाए कॉफी तो ढ़ाई तीन सो साल पुरा नहीं है जादा से जादा चार सो साल पुरा नहीं तो चाए कॉफी के बारे में उनका पूरा शास्त्र मौन है बने कहीं एक भी सूत्र ऐसा नहीं है, जहां चाए और कॉफी का जिक्राता है हाँ, काढ़े का जिक्रुनों नहीं किया है, काढ़े का जिक्रुनों नहीं किया है वो ये कहते हैं, कि जो काढ़ा आपके वात को कम करें आपके पित्त को कम करें और कफ को कम करें ऐसा कोई भी काढ़ा दूद के साथ मिलाकर सुबह पिया जा सकता है कोई भी काढ़ा जैसे आज आप काढ़ा पीने जा रहे हैं वो अरजुन की छाल का काढ़ा है अरजुन की छाल का काढ़ा आप जानते हैं वात को सबसे तेजी से कम करने वाला है शरीर की जो acidity होती है रक्त की acidity एक होती है पेट की acidity उससे भी जादा खराब है रक्त की acidity खून की अमलता ही है जो heart attack लाती है तो रक्त की acidity को कम करने की दुनिया में सबसे वड़ी ताकत अगर किसी चीज़ में बागवट जी ने बताई है तो वो अरजुन की चाल है तो आज आप काड़ा पिएंगे अरजुन की चाल का और दुर्भागे से या सौभागे से ये कुछ ऐसा समय है दिसंबर, जन्वरी और नवंबर ये बात का ही समय है शरीर में वायू का प्रकोप ठंड के दिनों में जादा होता है उस समय अगर आप अरजुन की चाल का काड़ा दूद में बना कर पिएं तो आपके लिए औशदी है जी? नहीं नहीं गरम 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 क्योंकि वो औशदी है, भोजन नहीं है भोजन और औशदी में अंतर बताया भोजन वो है जो 24 गंटे में आप नियमित रूप से आपके पेटकी अरवशक्ता के अनुसार खाएं और सालों साल खाते जाएं औशदी वो है जो थोड़े समय के लिए तातकलिक प्रभाव के लिए आप पिएं तो ये काड़ा औशदी है सुबह के अगर समय नवंबर दिसंबर जनवरी ये तीन महीने हैं जो बात के महीने माने जाते हैं फिर गर्मियों के महीने पित के महीने आ जाते हैं फिर बारिश के महीने और उसके आगे थोड़ा महीना कफ का महीना आ जाता है तो ये बात पितकफ के महिने भी होते है जैसे शरीर ये वै dulu तो इस महिने के हिसाब से सुबह काड़ा दी सकते हैं बात को दूर करने वाली आउशदियों का दूद मिलाकर और काड़ा सभी गरम है धन्डा काड़ा कोई है नहीं इस देश में बन्ता भी नहीं तो आप सुबह दूद पीना ही चाहते हैं तो काड़े के रूप में पीजिए मने सुबह दूद पीना ही है ना तो उसमें अरजुन की छाल का पाउडर डाल के पीजिए तो दो फाइदे होंगे बविश्य के लिए आपको हर्ट अटेक फ्री होने की गारंटी जमा है इसको निकालना है बाहर तो अरजुन की छाल इसमें सबसे ज़्यादा उप्योगी है और सौभागे की बात ये है कि 40 रुपए किलो मिलती है क्या बाओ 40 रुपए किलो 20 रुपए किलो 20 रुपए किलो अरजुन की छाल मिलती है 100 रुपई किलो चाए मिलती है और 1400 रुपई किलो काफी मिलती है और 20 रुपई किलो अर्जुन की चाल मिलती है तो कुछ तो होशियार बनिये मारवाडी बनिये कुछ तो अपने रक्त में लाईए मारवाड का, राजिस्थान का, गुजरात का तो 20 रुपए किलो की अर्जुन की चाल नियमित रूप से आप पीजे मैं आपसे विनमरता पूरवक कह रहा हूँ कि आप सब अपने घर में तीन महीने ये जो नवंबर, दिसंबर, जनवरी अभी तो दिसंबर पूरा तो निकल गया और अगले सालों की गारंटी हरट अट फ्री क्वांटिटी कितनी रहनी चाहिए एक गिलास दूद तो आधा चमच अर्जुन की चालका पाउडर आधा चमच मने टी स्पून और इसमें अगर गुड मिलाएंगे तो बहुत अच्छा गुड गुड नहीं मिले तो एक गुड जैसी चीज आती है काकवी काकवी आप समझते है गुड को बनने से पहले की स्टेज है वो तरल गुड होता है तरल गुड लिक्विड फॉर्म का गुड वो काकवी कहलता है तो या तो काकवी या तो गुड नहीं मिले तो खांड खांड आप समझते हैं और कुछ भी नहीं मिले तो बूरा शक्कर नहीं क्योंकि बागबटी जी की सूची में कहीं शुगर नहीं है क्योंकि शुगर बनती नहीं थी साड़े तीनजार साल पर गुड बनता था काकवी ब बनती थी बूरा बनता था चीनी बनना 200-500 साल से शुरू हुआ है जी मिश्री बहुत अच्छा बहुत अच्छा आपने कहा मुझे भूल गया मैं आप से पहले कहना चाहता है मिश्री मिठाईयों में मिश्री सबसे उचे स्थान पर है गुण से भी उची है मिश्री तो मिश् तो बहुत अच्छा है सोंट जो है अर्जुन चाल सोंट अगर मिला के उप्योग करें तो सर्वोत्तम वात नाशक काड़ा होता सर्वोत्तम अर्जुन चाल और सोट दोनों का ही गुण है वात को खतम करने का तो वात के रोगी तो जरूर पिया है इसको और वात के रोग क्या क्या है आप जानते हैं